हाई देर आप देख रहे हैं स्वास्टेक वीडियो और इस वीडियो में मेरे पास है आज हीरो की एलेक्ट्रो इबाइक जिसमें एक बैटरी है आप सोच रहे होंगे इसका बैटरी का है इसका फुल इंडेप्थ रिव्यू इन डेटेल में आपको बताऊंगा तो बने रहे ह साथ इस वीडियो में लास्ट तक और मैं आपको बताता हूँ इस यह बाइक आपको क्या गया ओफर करती है अगर आप सोच रहे हैं कि आपको कम्यूट करना है और आपको लीजर राइट्स भी लेना है तो यह यह बाइक काफी अच्छा एक अल्टरी हो सकता है आपके टू लाओी फ्रेम है जो इसको काफी लाइट वेट प्रवाइट करता है यहाँ पे एक बॉटल होल्डर आप देख रहे होंगे जो की कंपरी प्रवाइट नहीं करती एक्स्टरनली आपको लगवाना पड़ता है इसके बारे में मैं आपको टोटली बताऊंगा और सीट कवर य यहाँ पे एक आपको मोटर मिलता है यह एक हाइब्रेट e-bike है और यह सिंगल स्पीड में है यह सेवन स्पीड गेर में भी आता है बट मैं आपको बताऊंगा सिंगल स्पीड लेनी का फाइदा है ओवर द गेर वन यहाँ पे आप देख रहे होंगे आगे एक कॉंसोल मिल आपको यह इस e-bike का control unit है, इसको आप on off करेंगे जब तो आपको यह low to high battery indicator दिखा है, low means सबसे least और high means सबसे ज़्यादा full battery, तो अभी आप देख रहे हैंगे मेरे मेरे पास 75% battery है, यहाँ पे pedal assist mode है जिसमें आपको low, medium, high मिल जाता है, जो आपको pedaling करने में help करेगा motor, और यहा पैसे भी चल सकता है, आप pedal assist से भी यूज कर सकते हैं या throttle से भी यूज कर सकते हैं इस button को दबाने के बाद, यहाँ पे आप bell भी देख रहे होंगे, यह भी इस bike में नहीं मिलता है, यह आपको बाहर से लगवाना पड़ता है, और यह light भी, इस light का भी मैंने review किया है, और यह reflector आपको इस company में ही provide करती है, इस e-bike पे, इसका नाम e-zaphire करके है, और आप देख पा रहे होंगे, कि यह जो e-bike है, यह single speed में है, single speed में जो इसका motor है 250 watt का, वो अराम से आपको assist करता है, electrically, जब आप ठक जाए, चलाते चलाते, या आपको uphill चलना हो, climb करना हो, और आप अराम से नहीं कर पा रहे होंगे तो, बात करते हैं कि city commute में यह कैसा comfort provide करता है आपको, अगर मैं इसकी range की बात करूँ, तो यह एक बार में full charge होने के बाद, 30 km तक चल सकता है, और maximum speed जो यह attain कर सकता है, that is 25 km पर आर, अगर यह totally 0 percentage पे है battery, तो इसको full charge करने में आपको लगे तकरीबन 4 गंटे, और 4 गंटे के बाद यह आपको 30 km distance तक travel करवा देगी, इस एवाइक का एक और खास बात यह है, इसमें आपको कोई DLRC की भी requirement नहीं है, क्योंकि यह 25 km पर आर तक चलती है, तो आप बिना किसी paper के इसको roads पे अराम से चला सकते हैं, इसमें आपको in fact helmet पह आर का battery लगा पड़ा है, जो की बहुत अचा torque प्रोवाइट करता है, इसको आप एक हाथ से भी आराम से उठा सकते हैं, देखें मैं कैसे इसको throttle दे रहा हूँ, और यह आराम से इसका motor इसको आराम से चला पा रहा है, इसको आप pedal assist mode पे भी चला सकते हैं, यानि कि आप इसक से लंबा distance travel करने में कोई difficulty ना आए, और आपको human effort कम लगता है, low, medium, high तीन settings है, तो low में आपका effort जादा लगेगा, और motor का effort कम लगेगा, high में आपका effort सबसे कम लगेगा, और motor अपना काम करेगा, motor आपको आगे बढ़ा देगा, बात करूँ अगर मैं इस bike की, तो यह एक hybrid e bike है, जिसको आप mountain और road दोनों conditions में अराम से चला सकते हैं, जादा off-roading के लिए तो नहीं बनाए, बढ़ हाँ, फिर भी आप थोड़ा बहुत करी सकते हैं, इसको बिना pedal किये हुए भी आप अराम से लंबा distance travel कर सकते हैं, the biggest advantage of the motor is, that it gives power to the wheels, when needed, now if I talk about the brakes, तो इसके front में आपको disc brake मिल जाता है, और rear में आपको मिलता है power V brake, यह दोनों combination से, आप किसी भी season में अराम से consistently braking कर सकते हैं, और braking इसकी काफी अच्छी भी है, e-bike होने का एक और advantage यह भी है, कि यह किसी भी bike स्कूटी की तरफ pollute नहीं करती, तो आप अपने आपको तो healthy बनाई रहें, साथ में इस environment को भी, आप healthy बनाने में काफी योगदान दे रहे हैं, इसके console पे आपको एक और button मिलेगा, जो जिस पे लिखा होता है 6 km पर आर, और जब आप उसको press करते हैं, तो इसका मतलब होता है कि suppose करिए आपके साथ कोई इनसान चल रहा है, और आपको उसी की speed से चलना है, और आपको cycle जाद तेसे नहीं चला नहीं, तो आप उस button को press कर सकते हैं, और यह cycle एक human जिस तरीके से चलता है, उसी speed पे 6 km पर आर की speed से आपक उसके साथ चलाएगी, जो कि यह काफी अच्छा option प्रवाइट किया गया है इस bike में, जरूरी नहीं है कि आप हमेशा इसका motor on करके ही रखें, इसको आप normally एक regular bike की तरह भी चला सकते हैं, आप इसको paddle करके भी आप इस पे exercise कर सकते हैं, और वैसे भी जब इसका motor खतम हो जात तब आप इसको इसका motor on करके use कर सकते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, जैसे हिली रीजन होते हैं, या फिर आपको climb करना है, प्लाइवर साहर रखें, तो आप paddling करते हैं तो आपको बहुत effort लगता है, और paddling करना भी बहुत difficult लगता है, बट जब आप इसका motor on कर देत हैं, तो आराम से ये आपको paddling करके climb करा देता है, मैं आपको एक बर फिर से दिखाता हूँ, कि जब आप इसको आराम से आपको खुद से climb करना है, तो वहाँ पर आपको काफी human effort waste करना पड़ता है, और काफी difficult होता है, मैंने खुद try किया, पर जब आप इसको motor on कर देते है और उसके साथ साथ pedal करते हैं, तो motor भी आपको assistance provide करते हैं, और अराम से आप climb कर लेते हैं, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, इसलिए इसमें कोई gear का need नहीं लगता है, जो इसका charger की बात अगर मैं करू तो, एक laptop की charger की तरह ही इसका adapter होता है, और आप इसको normal घर म आप plug-in कर सकते हैं, और उसे आप charge कर सकते हैं, थोड़ा सा disadvantage मुझे ये लगता है, कि इसका जो battery है, ये inbuilt इस frame के अंदर है, तो detachable नहीं है, अगर कोई second, third floor पे रहता है, ground floor पे नहीं रहता है, तो उसको शायद दिक्कत हो सकता है, बट हाँ extension cable का आप use करके, इस bike को अराम स 3-4 hours में completely charge कर सकते हैं, 0% से, यहाँ पे आपको battery level indication भी देखने को मिल जाता है, charging करते समय, अगर आप 4 hours से जादा charge कर देते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि company ने इसमें charging protection भी आपको provide किया हुआ है, इस cycle में, बात करूं में, अगर इसके seat की, तो इसका seat भी height adjustable हो ज तो मुझे अभी तक तो लगानी इसको चलाते हैं, इसके साथ आपको थोड़ा बहुत accessories मिलता है, nut वगरा tight loose करने के लिए, और आपको इसके साथ एक user manual भी मिलता है, जो कि आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, कि यह हर एक चीज कैसे function कर सकता है, वरना थोड़ी देर चलाने के बाद आपको used to तो होई जाएंगे, कि यह work कैसे करता है, बात करूं में अगर इसके pricing की, तो यह आपको 25,000 के आसपस मिल जाता है, इसकी MRP वैसे 26,000 है, पर आप Amazon बगर पे देखेंगे, तो 22-23,000 पे आपको आराम से मिल जाता है, प्लस कभी कबार bank offers भी लग जाते हैं, त तो आपको आराम से 1000 के आसपस और आप बज़त कर सकते हैं, ओफलाइन और ओनलाइन लेने में एक difference आता है, यह आपको मैं बताना चाहूँगा, ओनलाइन में बहुत सारे accessories आपको नहीं मिलती है, ओफलाइन में भी आपको same ही cost का मिलेगा, कोई वहापे difference, price का difference नहीं आता ह पर ओफलाइन में आपको seat cover, mud guards, bottle holder, bell और कुछ-कुछ basic चीज़े जैसे light यह सब आपको additionally free में वो लोग provide कर देते हैं, तो यह आप offline market से अराम से ले सकते हैं, मैंने इसके light का एक separate video बनाया है, चाहे तो आप i button को click करके उसको दीख सकते हैं, 100-200 रूपीज के range में आपको ए battery की एक और बात आपको बताना है कि 2-3 साल इसकी battery life है, उसके बाद आपको इसका battery replace कराना पड़ता है, जो कि आपको 5000-6000 रूपीज का अलग से battery लगवाना पड़ेगा.